Hello students, welcome to Winning Quest online classes. आज हम लोग जो हमारे Political Science का चैप्टर वाइज डीप रिवीजन कर रहे थे उसका लास्ट चैप्टर है। इसके साथ हम लोग का चैप्टर वाइज रिवीजन खत्म होता है और फिर से हम लोग कंबाइन से जो सीबीएसई के पेपर है उसकी तरह से पेपर को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं India's foreign policy last chapter हम लोगों का। तो पहला क्वेश्चन है कि article 51 of the Indian constitution lay down some provision regarding, कि आपने देखा था, मैंने बताया था जैसे आप पेज सेकंड खोलोगे इस चैप्टर में उसमें बॉक्स बना हुआ है जिसमें लिखा हुआ आर्टिकल 51 जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का क्या बताता है, पावर ऑफ प्राइम मिनिस्टर के बारे में बिल्कुल भी नहीं, फंडामेंटल राइट्स नहीं बताता, promotion of international peace and security, ये हमारा सही है कि इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी को प्रमोट करने के रिगार्डिंग बताते हैं। कह रहे when was the Britain attack Egypt over the Suez Canal issue, कब अटैक हुआ था? 1956 में, बहुत इंपॉर्टेंट भी है, इस चीज को याद रखना है। सॉरी 1965 है, 56 बी करेक्ट है, सी ए मैंने गलती से लगाया, आंसर बी है 1956, याद रखना है 1956। कह रहा है कि when the USSR invade Hungary, उसी साल याद रखना कि जब ब्रिटेन ने अटैक किया था स्वेज कनाल के ऊपर, उसी साल यूएसएसआर ने भी इन्वेड किया था हंगरी के ऊपर। तो आंसर क्या है इसका 1956, ऊपर भी देखो 1956 है और उसी साल क्या था, तो ये 56 उसका करेक्ट आंसर है। लेकिन यहाँ पे दिखाया गया था ना कि जब भारत, जब ब्रिटेन ने किया था तब तो भारत ने बहुत चढ़कर उसका विरोध किया था, लेकिन जब यूएसएसआर ने इन्वेड किया था तो वो ओपनली कुछ भी यूएसएसआर के अगेंस्ट बोलने से बच रहा था क्योंकि यूएसएसआर से अच्छे रिलेशन थे। कह रहा है तो Afro Asian conference held in the Indonesia city of Bandung in, कब हुआ था ये? तो 1955 में हुआ था। आप लोगों के ये जो आपका एशिया जो एफ्रो एशियन कॉन्फ्रेंस है उसके पैराग्राफ में आपको इसका आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट है, कह रहा है कि which conference mark the zenith of India's engagement with newly independent Asian African nation. कौन से कॉन्फ्रेंस हुआ था? हमें पता ही है कि बैंडुंग कॉन्फ्रेंस में ऐसा हुआ था। नेक्स्ट क्या है, the first summit of NAM was held in Belgrade, कब हुआ था? तो आंसर है इसका सितंबर 1961। ये तो आप लोग बहुत बार पढ़ चुके हो नैम का फर्स्ट समिट। कह रहा है who was the architect of NAM, NAM का कौन आर्किटेक्चर था? इंदिरा गांधी जी नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी उस टाइम पर उनका कोई पॉलिटिकल इतना कुछ था ही नहीं, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, तो आंसर है Jawaharlal Nehru, one of the co founder हम कह सकते हैं। नेक्स्ट है कि after the Chinese revolution 1949 which country was the first to recognise the communist government? तो ये इसका आंसर है भारत, कि इंडिया वो फर्स्ट देश था जिसने इसको रिकॉग्नाइज किया था। पाकिस्तान गलत है, इसका सही आंसर इंडिया, ठीक है, इसका सही आंसर इंडिया है। Next, in Nehru's cabinet who was apprehensive the future attack from China, कि नेहरू जी को लगता था कि चाइना जो हमारा भाई है, हमारा पड़ोसी देश है, हमारी मददगार है, वो हम पे कभी ऐसा अटैक करके सोच नहीं सकता। लेकिन चाइना के इस एग्रेशन से कौन से जो नेता थे कैबिनेट में नेहरू जी के, वो चिंतित थे कि भैया वो फ्यूचर में हम पे भी अटैक कर सकता है। जवाहरलाल नेहरू चिंतित थे, वो तो खैर बिल्कुल भी नहीं थे। पटेल जी थे, वल्लभ भाई पटेल, जगजीवन राम, तो आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल, क्योंकि मैंने कहा ना फ्यूचरिस्टिक नेता थे, वो पहले से खतरों को भांप लेते थे।
The Panchsheel agreement was sign between, Panchsheel agreement किन दो देशों के साइन हुआ था? इंडिया एंड चाइना के बीच में साइन हुआ था। कब हुआ था वो भी आपको करना है। कह रहा है कि when was Panchsheel agreement sign between, कब साइन किया था? तो आंसर है ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल 1954 में, लेकिन हालांकि उसको तोड़ दिया था चाइना ने। Dash took over control of Tibet in dash, कब चाइना ने तिब्बत पे कंट्रोल कर लिया था? तो इसका आंसर है 1950, 1950, 1950 पे किया था। नेक्स्ट है कि who accompanied the Tibetan spiritual leader Dalai Lama during the official Chinese visit to India 1956। 1956 में जब हमारे जो तिब्बतन स्पिरिचुअल लीडर जब हमारे इंडिया आए थे तो उनके साथ कौन था? तो इसका आंसर है Chinese premier Zhou Enlai, Enlai. B is the correct answer. Next है कि the Tibetan spiritual leader Dalai Lama sought to obtain political asylum in India, कि कब उन्होंने को आश्रम यहाँ पे ली इंडिया के अंदर? तो इसका आंसर 1959 में, क्योंकि वहां की हालत बहुत बुरी हो गई थी, जबरदस्ती उस पर कल्चर जो है थोपा जा रहा था, इसलिए वो वहां से निकलकर यहाँ पे भारत में शरण ले ली थी। After Nehru the dash first prime minister to visit China, Lal Bahadur Shastri ji जी नहीं, इंदिरा गांधी वो भी नहीं गई थी, राजीव गांधी, वीपी सिंह। तो आंसर है राजीव गांधी। इसमें बी दे रखा है, ये गलत है, मैंने पहले भी आपको बताया कि इसमें आंसर गलत है, जो मैं बोल रही हूँ उस पर फोकस कीजिएगा। नेहरू जी के बाद जो राजीव गांधी थे वो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, वो चाइना गए थे। हालांकि अटल बिहारी वाजपेयी उस टाइम पे गए थे, बट वो उस टाइम में फॉरेन मिनिस्टर थे, प्राइम मिनिस्टर थे, तब वो नहीं गए थे। कह रहा when was the Communist Party of India split into two, China war हुआ तो उसके बाद कम्युनिस्ट पार्टी दो भागों में टूट गया था, तो कब टूटा था? 1964 में। नेक्स्ट है the Indus water treaty was signed between, जो इंडस वाटर ट्रीटी किन दोनों के बीच में साइन हुआ था? तो आंसर है नेहरू जी और अयूब खान। इंडिया पाकिस्तान के बीच में 1960 में साइन हुआ था, उस टाइम नेहरू जी देश के प्राइम मिनिस्टर थे, वहां से अयूब खान थे पाकिस्तान के। कह रहा है एक्सपेंड द नेफा, तो इसका आंसर है North Eastern Frontier Agency. B में एजेंसी मिसिंग है तो इसका आंसर है एजेंसी, वो प्रिंटिंग वो हो सकती है एजेंसी। नेक्स्ट है कि the treaty assured India of Soviet support the country faced any attack. कौन सी ट्रीटी ने सपोर्ट किया था कि अगर भैया अगर आप पे कोई अटैक होगा तो भारत को यूनियन जो सोवियत यूनियन सपोर्ट करेगा, उस ट्रीटी को क्या कहा गया? Treaty of peace, treaty of water treaty, Panchsheel. तो इसका आंसर है ट्रीटी ऑफ पीस, और इसी ट्रीटी के साथ उसने सपोर्ट भी किया था। कह रहे which agreement was signed between Indira Gandhi and Zulfikar Ali Bhutto on third July 1972 में कौन सा एग्रीमेंट साइन हुआ था? इसका आंसर है शिमला एग्रीमेंट, क्योंकि 1971 में जब आपको पता है इंडिया पाकिस्तान का वॉर हुआ था, तो वॉर के बाद जो एक एग्रीमेंट साइन होता है पीसफुल एग्रीमेंट, ताकि दोनों देशों के बीच फिर से सिचुएशन नॉर्मल हो सके, ट्रेड हो सके, लोग एक दूसरे देश में जा आ सके। तो उस टाइम पे जो इंदिरा गांधी थी हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, जुल्फिकार अली भुट्टो वहां से थे, तो उन दोनों के बीच में शिमला एग्रीमेंट साइन हुआ था। यार first nuclear explosion undertook by India, India का फर्स्ट न्यूक्लियर कब हुआ था? मई 1974 में। हालांकि कोशिश तो बहुत टाइम चल रही थी बट सफलता हमको तब मिली। Which among the following is a not a principle of India's nuclear doctrine today? आज के टाइम में ध्यान रखना, हमारी न्यूक्लियर पॉलिसी चेंज हुई है। Which among the following is not a principle, आज हमारे कौन सा प्रिंसिपल नहीं है? पहला not first use, credible minimum deterrence, civilian control या फर्स्ट यूज। इसका आंसर डी जो दिखा रहा है वो गलत है। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि पहले हमारी पॉलिसी तो नो फर्स्ट यूज, भैया हम पहले यूज नहीं करेंगे, लेकिन हमारे देश में 2014 के बाद हमारी न्यूक्लियर पॉलिसी चेंज हुई है, क्योंकि हमेशा हम यही कहते रहेंगे हम पहले यूज नहीं करेंगे, हमें पहले आके मारो, जब पहले हम मार खा लेंगे और फिर हम तुम्हें जवाब देंगे। इसके बजाय क्या कि अगर हमें जब खतरा महसूस हो कि ये मिलने लग रहा है पीटने वाला है, वैसे तुम ही पहले उसे पीट दो ताकि उसकी हिम्मत ही ना पड़े तुम्हारी तरफ देखने की। तो 2014 के बाद हमारी जो न्यूक्लियर पॉलिसी है उसमें भी चेंज किया गया है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे इसका सही आंसर क्या है। चलिए the first, uh, कह रहे the five permanent member of UN Security Council, सबको पता है भैया, बच्चे बच्चों को हम इतना रिवीजन कर चुके हैं, अब तुम आखिरी चैप्टर पे आ चुके हैं। कौन से हैं? China, France, USSR, UK and the China, France, USSR, UK and USA. चलिए कह रहे when did India and Israel establish full diplomatic relation? हमको पता है कि इंडिया और इसराइल का रिलेशन जो है बहुत बाद में स्टार्ट हुआ था, हालांकि हमारे साथ ही उसको भी आज़ादी मिल गई थी, इसराइल ने हमारी बहुत मदद भी की। मैंने कहा ना कि वन साइडेड प्यार हमें इसराइल करता रहा, लेकिन हम जो है अरब देशों से अच्छे रिलेशन बनाने के चक्कर में उनको वो नाराज ना हो जाए, इस चक्कर में हम उनसे फुल डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं बना पाए। तो कब हमारा फुल डिप्लोमेटिक रिलेशन बना? इन जनवरी 29 1992 में। नेक्स्ट है कि the period when the nuclear test was conducted was difficult period. कह रहे हैं the period was nuclear test was conducted period था, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स का खराब पीरियड था, फॉरेन पॉलिटिक्स का, मिलिट्री का या फाइनेंशियल, फाइनेंशियल वर्ल्ड। नेक्स्ट है कि the India has developed self sufficiency in dash technology. किस टेक्नोलॉजी में भारत जो है आत्मनिर्भर हो चुका है? एटॉमिक, न्यूक्लियर, इलेक्ट्रिसिटी, साइंटिफिक। तो आंसर है nuclear, answer B nuclear. Next है कि five principle of peaceful coexistence called, उसे पांच जो एग्रीमेंट ताकि आपस में दो लोग रह सके, इसका मतलब है पंचशील एग्रीमेंट था जो कि भारत और चाइना के बीच में साइन हुआ था, लेकिन उसने उसको नहीं मानता। Sri Lanka is a member of, इसको छोड़ दो, ये क्वेश्चन गलत है। कह रहा है both domestic and international environment influence the dash policy, कौन सा डोमेस्टिक इंटरनेशनल एनवायरनमेंट को अफेक्ट करते हैं? तो आंसर है इसका फॉरेन पॉलिसी। जब फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं तो हमें अपने इंटरनेशनल एनवायरनमेंट को ध्यान रखना पड़ता है, as well as domestic environment को भी ध्यान में रखना होता है। चलिए अब लोग हम लोग करते हैं source based. Read the following passage. Under the leadership Jawaharlal Nehru, India convenes the Asian Relation Conference in March 1947 और पांच महीने के बाद ही हमको आज़ादी मिल गई थी। मार्च में ये कॉन्फ्रेंस हुआ था और हमको अगस्त में आज़ादी मिल गई थी। India made earnest effort for the early realization of freedom of Indonesia from the Dutch colonial regime by convening an international conference in 1949 to support its freedom struggle. India was the staunch support by the decolonization process of firmly opposed the racism, especially apartheid in South Africa में चल रहा था।
The Afro Asian Conference held in the Indonesia city of Bandung 1955, commonly known as a Bandung Conference, marked the zenith of India's engagement with the newly independent Asian African nation. The Bandung Conference will later led to the establishment of NAM. उस NAM में ही शामिल हो गया था। The first summit of NAM जो हुआ था बेलग्रेड में हुआ था, सितंबर 1961 में हुआ था। नेहरू जो को फाउंडर ऑफ नैम थे। तो ये पैराग्राफ हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अब इसमें क्वेश्चन देखते हैं कि whose leadership India convened the Asian Conference March 1947 में। तो आंसर है, अब से कितनी बार हमने जवाहरलाल नेहरू पढ़ा है कि हमें ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं पड़ रही है। नेक्स्ट है कि which city the Afro Asian Conference हुआ था, कौन से शहर में हुआ था? तो क्या वो बेलग्रेड में हुआ था, इंडोनेशिया में हुआ था या बांडुंग में हुआ था? तो बांडुंग में हुआ था। नेक्स्ट कह रहा है कि where were the first NAM summit held, जो फर्स्ट नैम समिट कहाँ पे हुआ था? बेलग्रेड में हुआ था, 1961 बेलग्रेड, बच्चों बच्चों को याद हो गया होगा। नेक्स्ट कह रहा है who was the co founder of NAM, NAM के को फाउंडर कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, एंड की लाइन में आपने देखा था। नेक्स्ट है which country made earnest effort for the early realisation of freedom of Indonesia? Pakistan ने, भैया वो कहाँ से आजादी की बात करेगा, इंडिया, डच और बेलग्रेड, तो इंडिया ने। नेक्स्ट है कि next paragraph, read the following passage carefully, answer the following question. कह रहा है कि another crucial development was the period was first nuclear explosion undertaken by India in May 1974 में। Nehru had always put his faith in science and technology for rapidly building a modern India. आप लोग एनसीईआरटी लाइन पूरा देखा होगा। A significant component of the industrialisation plan was nuclear programme initiated in the late 1940s under the guidance of Homi J. Bhabha. India wanted to generate atomic energy for the peaceful purpose. Nehru was against nuclear weapons, so he pledged with the superpower for the comprehensive nuclear disarmament. However, the nuclear arisen kept rising. When Communist China conducted a nuclear test in October 1964, the five nuclear weapons, जो पांच मेंबर थे वीटो पावर के, US, USSR, UK, France and now China. Also, five permanent member of the United Security Council tried to impose the Nuclear Non-Proliferation Treaty NPT 1968 चाहते भाई आप सब पे लगा दो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड पे, हम लोगों ने कर लिया, अब कोई न्यूक्लियर टेस्ट ना करे। India always consider the NPT as a discriminatory and had refuse to sign it. India ने मना कर दिया, ये जो भेदभाव की जो ट्रीटी है मैं साइन नहीं करूंगा। और India when conduct first nuclear test it was term as a peaceful explosion. India argues that it was committed by the policy using nuclear power only for the peaceful purpose. हम भैया शांति के लिए यूज करें भैया, हमारा एम अपनी पावर दिखाना बिल्कुल भी नहीं है, हमारे पड़ोसी जो दुश्मन देश है उनके पास है, हमारे पास अपनी सेफ्टी के लिए तो होनी चाहिए। कह रहा है when was the first nuclear explosion undertake by India? हम सबको पता है मई 1974 में हम लोगों ने फर्स्ट सक्सेसफुल न्यूक्लियर टेस्ट किया था। India was committed to policy of using nuclear power only for, किस लिए यूज करेंगे? To create fear among the country, भाई लोगों को डराने के लिए यूज करेंगे, पीसफुल, सिर्फ पीसफुल पर्पस के लिए करेंगे, किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए हम लोग नहीं करेंगे। तुम्हारा आंसर क्या है? सिर्फ सी, पीसफुल पर्पस के लिए। नेक्स्ट है कि who are the five permanent member the UN Security Council. अभी हमने देखा चाइना, फ्रांस, यूएसएसआर, यूएसए, तो इसका डी।
नेक्स्ट है कि एक्सपेंड एनपीटी, एनपीटी का क्या फुल फॉर्म है? न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। वैसे भी जरूर नहीं क्विज बेस्ड में वैसे भी एनपीटी इंपॉर्टेंट है। Who pledged with the super power to comprehensive nuclear disarmament, कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है रीड द फॉलोइंग पैसेज, फिर से आंसर देना है कि India has oppose the international treaty aim to non proliferation treaty since they are selected applicable to the non nuclear power and legitimated the monopoly of the five nuclear weapons power. वो चाहते थे भैया बाकी लोगों पे हम लोग बैन कर दे और ये सुपर पावर इसको एंजॉय करे। So India oppose the indefinite extension of NPT 1995 में भारत ने मना कर दिया and also refuse to sign the comprehensive test CTBT पे भी हस्ताक्षर करने से मना कर दिया। India conduct a series of nuclear test दोबारा उसने बनाए मई 1998 में, demonstrating its capacity to use nuclear energy for military purpose. Pakistan soon followed, Pakistan ने भी उसके बाद, thereby increasing the vulnerability of region to nuclear exchange. The international community was extremely critical for the nuclear test in the subcontinent and sanction were imposed both India और पाकिस्तान दोनों पे सैंक्शन लगा दिया, which were subsequently waived. India's nuclear doctrine of credible minimum nuclear deterrence progress. No first use, Bharat ने हमेशा से कहा है मैं हम पहले यूज नहीं करेंगे। And retaliate India's commitment to global verification, non-discriminatory policy disarmament, leading to nuclear weapons free world. Foreign policies always directed the idea of national interest. In the period of after 1990, Russia thought it continued to be the important friend of the India and has lost its global pre-eminence. Therefore, India's policy was shifted to more US pro strategy. जब देखा 1991 में जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो गया तो रशिया 10 साल के लिए वर्ल्ड पॉलिटिक्स में थोड़ा कमजोर हो गया था, अपने इंटरनल प्रॉब्लम ही रहा। उसके बाद 2001 में जब से व्लादिमीर पुतिन आए तब से फिर से रशिया जो है ज़्यादा पावरफुल हुआ है। तो उस टाइम हमने अपनी जो फॉरेन पॉलिसी को चेंज कर ली थी और pro US strategy and US के थोड़े हम ज़्यादा करीब आ गए थे। भैया देखो हर देश अपना फायदा देखता है, तो भारत ने भी अपना सेल्फ इंटरेस्ट देखा, उससे लगा रशिया से दोस्ती करने में कोई ज़्यादा फायदा नहीं है, वो खुद ही अपनी ही प्रॉब्लम में उलझा हुआ है, क्यों ना तब तक हम यूएस के साथ एक दोस्ती गहरी बना लेते हैं। तो यही अपॉर्चुनिटी देखता है हर देश, जिसके साथ जब फायदा होता है उससे वो दोस्ती करता है। तो वही ना तो पॉलिटिक्स में परमानेंट कोई दोस्त होता है ना कोई परमानेंट दुश्मन होता है, अपने बेनिफिट के लिए दोस्ती और दुश्मनी बनती रहती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कह रहे which of the following nuclear treaty were rejected by the India. India ने कौन सा ट्रीटी मना कर दिया था? एनपीटी और सीटीबीटी, क्योंकि भैया ये जो तुम पक्षपात की जो करोगे वो कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा। When did India conduct series of nuclear test? इसका आंसर मई 1998 में दूसरा हम लोगों ने किया था। कह रहा है when India's foreign policy shifted become the more pro US, जब जो कहना है Russia is lost in global pre eminence, धीरे धीरे जो रशिया था वो 10 सालों तक बेसिकली ग्लोबल जो उसकी पहचान थी थोड़ी खत्म होती जा रही थी। Which of the following is India's stand for use of nuclear weapon? No first of use weapon, कि हम कभी भी पहले यूज नहीं करेंगे, हम पे कोई अटैक करेगा तो उसका जवाब देंगे। In which year India oppose the indefinite extension of NPT? कब मना कर दिया था? 1995 में आप लोगों ने पैराग्राफ में देखा था।
नेक्स्ट अब Assertion और Reason पे हम फटाफट आ जाते हैं। Assertion Reason में हमने देखा कि चार ही हमारे पास ऑप्शन होते हैं और इस बार मैं चाहूंगी कि आप बच्चे जो है मुझे ज़्यादा सपोर्ट करें, मैं सिर्फ स्टेटमेंट रीड करूँ और आप लोग मुझे आंसर फटाफट कमेंट करके बताएं, क्योंकि अब तक हम लोग पांच चैप्टर के Assertion Reason बहुत कर चुके हैं। तो अब आपकी बारी है कि आप लोग कितना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, कितना समझ में आया। जब आप लोग कमेंट करके बताएंगे तो हमें पता चलेगा कितने बच्चे इसमें पार्टिसिपेट अच्छे से कर रहे हैं, क्योंकि हम पांच चैप्टर जो है रिविजन बहुत अच्छे से कर चुके हैं, बहुत सारे Assertion Reason क्वेश्चन कर चुके हैं। I hope इस चैप्टर तक आते आते सभी बच्चे Assertion Reason में भी परफेक्ट हो गए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्या रहा है, the first UN General Assembly resolution 1946 called for elimination of atomic weapon and weapon for mass destruction. क्या यूएन जनरल असेंबली में रेजोल्यूशन हुआ था 1946 जिसे कहा गया एलिमिनेशन ऑफ एटॉमिक वेपन और वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। अब ये देखिए Assertion है तो सही है, ये ऐसा हुआ था। Reason में क्या 1948 India called for elimination for nuclear weapon and use of nuclear energy for peaceful search. India ने ये भी कहा था कि ठीक है भैया हम पीसफुल पर्पज के लिए यूज करेंगे। In India ने called for elimination for all, तो इंडिया ने कहा था कि इसको खत्म करते जाए and use nuclear energy for only peaceful purpose. तो Assertion भी ठीक है, Reason भी ठीक है, क्या इसमें कोई रिलेशन बनता है नहीं बनता, आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। चलिए next, India oppose the NPT 1960 because it's unequal, yes it is a discriminatory policy, बिल्कुल सही है। In 1974 India had carried out underground nuclear test peaceful purpose. 1974 में इंडिया ने अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट किया था लेकिन शांति के लिए। ऊपर भी सही है नीचे भी सही है, क्या इसका आंसर रिलेशन बन रहा है नहीं बन रहा, आप लोग मुझे कमेंट करके फटाफट से बताइए। चलिए नेक्स्ट हमारा Assertion है कि in 1964 China conducts nuclear test, in 1962 China had attack India. ये भी सही है कि 1962 में हम पर अटैक किया, दो सालों के बाद उसने अक्टूबर 1964 में चाइना ने फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट भी बना लिया। दूसरा है the decision go to ahead and manufacture atomic bomb given by prime minister Indira Gandhi 1974 में। कि भाई decision to go ahead और manufacture atomic bomb given by prime minister in, तो क्या ये सही है? ये आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। इस बार मैंने कहा ना ये Assertion Reason आप पे मैं छोड़ के जाऊंगी क्वेश्चन को, अगर आप लोग नहीं कर पाएंगे तो फिर आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा, इसका आंसर आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाएगा या मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। चलिए नेक्स्ट हमारा Assertion है कि NAM allowed India to gain assistance both from US and USSR। ये सही है कि नैम की पॉलिसीज या दोनों ही सुपर पावर से फायदा मिलता रहा। दूसरा है the cold war has affected the relationship between India Pakistan पे, या कोल्ड वॉर की वजह से इंडिया पाकिस्तान में कोई रिलेशनशिप पे फर्क नहीं पड़ा, तो Assertion ठीक है, Reason गलत है हमारा, यानी कि सी इसका ऑप्शन बनता है। नेक्स्ट है कि the Indo Pak war 1965 was the culmination of the series of dispute between India and Pakistan within the first year of independence. Both the countries, दोनों ही साइड के लोगों ने witnessed and over the issue of Kashmir refugee exchange due to partition.
ये हमने देखा कि भारत और जो पाकिस्तान 1965 में जो वॉर हुआ है वो बहुत सारे डिस्प्यूट थे इंडिया पाकिस्तान के। पहले तो भैया जिस साल आज़ादी हुई थी उसी साल हम पे अटैक हुआ था कश्मीर के कारण, फिर रिफ्यूजी एक्सेस के, तो ये सारे तो बिल्कुल स्टेटमेंट Assertion तो बिल्कुल हमारा सही है। और Reason कह रहा है 1965 में सोवियत यूनियन ने स्टार्ट किया developing close relation with Pakistan के साथ, despite the being effort of Shastri ji जो उस टाइम के हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर थे, Soviet Union was not convince, फिर भी वो पाकिस्तान कन्विंस नहीं कर पाए। Using this opportunity fifth August 1965 Pakistan stands troop along the LOC. बिल्कुल सही है कि 1965 में ये सारी सीरीज का हम पे एक तरह से अटैक हुआ था, तो इसका जो Assertion भी ठीक है, Reason भी ठीक है और उसको एक्सप्लेन भी पूरी तरह से कर रहा है। सिक्स है कि since 1947 India has been followed a independence foreign policy of NAM and the policy is a perfect accord with the policy of friendly relation with all the country in the world. ठीक है, भारत ने नैम की पॉलिसी अपनाई और इसी पॉलिसी के तहत भारत के किसी से कोई दुश्मनी नहीं हुई, सभी देशों के साथ भारत की अच्छी दोस्ती रही। The term Panchsheel related to the five moral principle Lord Buddha. क्या लॉर्ड बुद्धा से पंचशील को लिया गया है? क्योंकि पंच जो लॉर्ड बुद्धा है उन्होंने भी पंचशील पांच मतलब सिद्धांत दिए थे, क्या उन्हें से इंस्पायर होकर पंचशील बना था? आप लोग मुझे कमेंट करके फटाफट से बताइए। क्योंकि लिखा है ना Lord Buddha the five principle obligatory for the life on individual international life, term Panchsheel were used which were recognise the sovereignty of China over Tibet. ठीक है, तो नेक्स्ट है Assertion के six point proposal of Sheikh Mujib ur Rahman for greater autonomy East Pakistan, बिल्कुल सही है, उनके द्वारा दिया गया था नेक्स्ट सिक्सटी फाइव में। नेक्स्ट कह रहा है India and Bangladesh sign and Farakka treaty for sharing the Ganga 1996 में। तो Assertion भी ठीक है, Reason भी ठीक है, लेकिन आपस में कोई रिलेशन नहीं है, तो हमारा आंसर बनता है इसका बी। नेक्स्ट है India was born in a very trying international contest, the world had witnessed a devastating war and was grappling with the issue of reconstruction. पहला ही Chapter ही हमारा इसी लाइन से स्टार्ट होता है, तो बिल्कुल सही है। Many new country were emerging as a result of collapse of colonialism. बहुत सारी कंट्री जो एमर्ज हुई क्योंकि जो कॉलोनिज्म है वो खत्म हो गया था, तो Assertion भी ठीक है, Reason भी ठीक है, क्या रिलेशन बनता है? तो रिलेशन तो खैर आपस में नहीं बन रहा इसका। नेक्स्ट है कि the foreign policy of nation reflect the interplay the domestic external factors. जो फॉरेन पॉलिसी है वो हमारे दोनों ही दिखाते हैं, इंटरनेशनल और डोमेस्टिक, ठीक है। The global ideas of inspired India struggle for freedom influence for making its foreign policy. तो इसमें Assertion भी ठीक है, Reason भी ठीक है और उसको एक्सप्लेन भी सही कर रहा है कि 1956 में ब्रिटेन ने अटैक किया इजिप्ट पे, स्वेज कनाल इशू पे, इंडिया ने इसका प्रोटेस्ट किया न्यू कॉलोनियल इन्वेजन के रूप में। सही है, इंडिया और took the independent stand on several international issue, ये भी ठीक है। तो ए, मतलब Assertion Reason दोनों ही ठीक है और इसको पूरी तरह से एक्सप्लेन भी कर रहा है। तो देखिए यहाँ पे 10 Assertion और Reason के क्वेश्चन थे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। हमारा पूरा जो है चैप्टर वाइज रिवीजन सीरीज जो हम लोगों ने बनाया था कंप्लीट होता है इसी के साथ। अब हम लोग फिर से जो एक वीडियोस और बनाऊंगे जिसमें जितने भी हमारे न्यू एडिट मटेरियल है, जिसमें नीति आयोग, नीति आयोग हो गए हमारे और अरब स्प्रिंग हो गए, सीआईएस हो गए, या उससे रिलेटेड जो भी हमारे छोटे छोटे कुछ टॉपिक अगर छूट गए होंगे तो कंबाइन एक वीडियो बना के उसके बाद सीधा हम लोग अब क्या करेंगे, सीबीएसई पेपर को जो एग्जाम का पैटर्न है कंबाइंड रिवीजन सीरीज, अब हम वो लेके आएंगे। चैप्टर वाइज डिटेल्ड हमारे पहले चैप्टर वाइज MCQ किए थे हमने थर्टी फोर्टी के में, अब हमने साठ साठ के क्वेश्चन बनाए जिसमें assertion, reason, MCQ, case based study जो भी हमारे हैं, सोर्स बेस्ड, पिक्चर बेस्ड, सारे तरह के क्वेश्चन को हमने कवर करके एक रिवीजन सीरीज बनाई थी। अब हम लोग डिटेल्ड रिवीजन सीरीज कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग पेपर सीबीएसई का जो पैटर्न है, पेपर कोशिश करेंगे आठ दस पेपर है रोजाना हम लोग एक एक करके सॉल्व करें, और आठ दस पेपर जब आप लोग सॉल्व कर लोगे तो इतना कॉन्फिडेंस हाई हो जाएगा आपका कि आप लोगों को एग्जाम में किसी तरह कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। अगर और भी किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे आप लोग वीडियो चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.